अगर आपको दोनों का डिटेल वीडियो देखना है तो आप चैनल के प्लेलिस में जाके चेक कर सकते हैं अचले अब हम पढ़ेंगे अचाडी और अचाडी में डिफरेंस क्या होता है इसका फॉर्स पॉइंट होता है इसका एम होता है कि जो आचाडी का एम होता है कि जो competences है, employees की, उनको realise कराएं कि उनमे कौनसी competences है और उनको develop करें अचार्म का एम होता है कि वो जो employees है, उनके पास people है वो उनका effective use कर सके तके उनकी ओर इंडिविजिल goals है, वो keep people क solution का करने के लिए जहां पर जो लोग होते हैं वो एक दुसरे को इंकरेज करें अपना पैस देने के लिए आप है की है इंफेसिस होता है कि फैपल और और ऑर worn जे शिन डोनों एक साथ आए हर उन दोनों की जो गोल से इंपो से होंग तो टो वो जादा अच्छे से अपने वोल्स को अचीब करने के लिए मेहनत करेंगे थर्ड पॉइंट है स्कोप इसकोप जो होता है HRD का वो काफी limited होता है क्योंकि यह HRM का पार्ट होता है तो इसका स्कोप जो होता है वो limited होता है और इसका स्कोप बहुत सिर्फ नहीं तक सीवित रहता है कि वो जादा वाइडर होता है यह तीन आस्पेक्ट कवर करता है फॉर्स्ट पार्सोनल सेकेंड वेलफियर एंधर इंडर्स्ट्रियल फॉर्थ पॉइंट है ओरिंटेशन ओरिंटेशन क्या है डेवलपिंग का हेल्दी वर्क लाइमेट एंड इंप्रूव दी क्वालिटी ऑफ इसको शर्थ होता है कि वह यह हैल्थी वर्क लाइमेंट developed करना चाहता है जो वर्क लाइफ प्वालेटी है उसे एंप्रोव पहना चाहता है यह जो इसके हैल्मन टैलेंट कै while ए उसको यह कॉम तिजES मतलब कि झो शीmm र्ज और्ज एंड यह मार्कुट में यह चाहता है कि ये उन सबसे जादा बेटर रहे, सबसे बेटर बने 5th point Responsibilities, HRD कि responsibility ये होती है ये HRM manager की responsibilities होती है, और ये HRM जो होता है, उसम की responsibility होती है, line manager और staff expert पे So I hope आपको ये वीडियो अचा लगा होगा वीडियो अचा लगे तो वीडियो को like, share मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू वाचिंग दिस वीडियो